पूर्व विधायक और माफिया मुख्तार अंसारी की गुरुवार को हार्ट अटैक से मौत हो गई। मौत के बाद शुक्रवार को उनके शव का पोस्टमार्टम किया गया। इसके बाद अब उन्हें प्रेतक निवास यूसुफपुर मोहम्मदाबाद के कब्रिस्तान में शनिवार को सुपुर्द खाक किया जाएगा। मुख्तार अंसारी की मौत के बाद सबकी निगाहें उनकी पत्नी Afsha Ansari पर टिक गई है। मुख्तार अंसारी की तरह उनकी पत्नी अफशां अंसारी पर भी दर्जन भर मुकदमे दर्ज है। वो लंबे समय से फरार चल रही है। पति के जनाजे में शामिल होने पर भी संदेह है। मुख्तार अंसारी की मौत के बाद गाजीपुर के मोहम्मदाबाद में उनके घर पर मातम पसरा हुआ है। बड़ी संख्या में उनके समर्थन घर पहुंच गए। इस बीच सबसे बड़ा सवाल ये है कि मुख्तार की पत्नी Afsha Ansari कहाँ है? क्या वो पति के जनाजे में शामिल होगी? उसके खिलाफ प्रशासन ने लुकआउट नोटिस भी जारी किया है। पुलिस और प्रशासन को पूरी उम्मीद है कि मुख्तार की पत्नी Afsha Ansari उनके जनाजे में शामिल होने जरूर आएगी। माफिया मुख्तार की पत्नी Afsha Ansari की लंबे समय से पुलिस तलाश कर रही है। मुख्तार अंसारी की पत्नी अफशा भी गाजीपुर में मोहम्मदाबाद के दर्जी मोहल्ला की रहने वाली है। साल 2005 के बाद से मुख्तार अंसारी जेल में रहा। प्रशासन के मुताबिक मुख्तार के जेल जाने के बाद Afsha Ansari ही मुख्तार की गैंग को चलाती थी। उनके जेल जाने के बाद उसके सारे कामकाज को अफशा ही संभालती रही थी। माफिया की पत्नी पर यह भी आरोप है कि मऊ में विकास कंस्ट्रक्शन के फर्जी फर्म से फर्जीवाड़ा किया गया था। इसी मामले में मुख्तार की पत्नी Afsha Ansari और उसके दो सालों सहित पांच लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ था। इस केस में Afsha Ansari के खिलाफ गैंगस्टर एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज हुआ है। अफशा अगर पति के जनाजे में शामिल होगी तो उसके लिए पहले उन्हें सरेंडर करना होगा। अफशा को लेकर ऐसे में कई तरह के कयास भी लग रहे हैं। अफशा के खिलाफ गैंगस्टर एक्ट की कार्रवाई भी की जा चुकी है। पुलिस की ओर से उन पर पचास हजार का इनाम घोषित किया गया है। पुलिस काफ़ी समय से उस, उनकी तलाश कर रही है। अफशा की गिरफ्तारी पर भी पुलिस के लिए चुनौती बनी हुई है। वहीं माफिया मुख्तार अंसारी की मौत के बाद उसके जनाजे में उसकी पत्नी के शामिल होने पर सभी की निगाहें टिकी हुई है। कुछ महीने पहले माफिया अतीक अहमद की पत्नी शाइस्ता परवीन भी फरार चल रही थी। जब माफिया अतीक अहमद की हत्या हुई तो उसके जनाजे में भी उसकी पत्नी के शामिल होने की अटकलें लगाई जा रही थी, लेकिन उसकी पत्नी अतीक के जनाजे में शामिल नहीं हुई और न ही अतीक को देखने आई, तब पुलिस की चौकसी धरी की धरी रह गई। पोस्टमार्टम के बाद मुख्तार अंसारी के शव को गाजीपुर लाया जाएगा। उसे कालीबाग स्थित कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक किया जाएगा। ऐसे में पूरे इलाके की सुरक्षा व्यवस्था को बेहद कड़ा कर दिया गया है। UP के कई जिलों को हाई अलर्ट पर रखा गया है। Video desk Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।